हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। जो हम लोगों ने घटना चक्र का GS Pointer से जो हम लोगों ने सीरीज स्टार्ट कर रखा है, उस सीरीज में अभी हम लोग देख रहे हैं भारत का भूगोल यानी कि Indian geography. उस क्रम में आज का जो हमारा वीडियो होगा वो होगा वीडियो नंबर फोर। इससे पहले ऑलरेडी तीन वीडियो जो है वो ऑलरेडी अपलोडेड है, अगर आप नहीं देखें तो जाकर प्लेलिस्ट से देख लीजिए। इससे पहले हम लोग मॉडर्न हिस्ट्री और भारतीय राजव्यवस्था यानी कि इंडियन पॉलिटी, ये दो टॉपिक हम लोग पूरा कंप्लीट ख़त्म कर चुके हैं इस GS Pointer बुक से। उन दोनों का प्लेलिस्ट में आपको वीडियो मिल जाएगा और अगर आपको उसका pdf चाहिए तो pdf के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक से जाकर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ इन दोनों का pdf जो है वो डाल दिया गया है। Indian geography का भी pdf जो है वो जल्द ही आप लोगों को प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। तो चलिए अब बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। सबसे पहला जो टॉपिक है वो दिया हुआ है वर्षा। कह रहा है भारत का सर्वाधिक वर्षा जो है वो मुख्यतः प्राप्त होती है। तो भारत की सर्वाधिक वर्षा जो है वो मुख्यतः दक्षिण पश्चिम मानसून से प्राप्त होती है। फिर आगे कह रहा है कि उत्तर पूर्वी मानसून से सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य कौन है, तो वो है तमिलनाडु। कह रहा है अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, केरल और जम्मू कश्मीर राज्यों में से अधिकतम औसत वर्षा होती है। जम्मू कश्मीर अब तो केंद्र शासित प्रदेश बन गया है, लेकिन इसमें जो अधिकतम औसत वर्षा होती है वो होती है सिक्किम में। आगे कह रहा है कि ऐसे दो नगर जो लगभग एक ही अक्षांश पर अवस्थित हैं, फिर भी उनकी वार्षिक वर्षा की कुल मात्रा का अंतर जो है वो सर्वाधिक सुस्पष्ट है, वो है अजमेर और शिलोंग। फिर कह रहा है एक मौसम विज्ञान केंद्र का औसत वार्षिक तापमान 26 डिग्री सेल्सियस है, इसकी औसत वार्षिक वर्षा जो है वो तिहत्तर सेंटी, सिक्सटी थ्री सेंटीमीटर है और इसके तापमान का वार्षिक परिसर जो है वो 9 डिग्री सेल्सियस है। संदर्भित केंद्र किसके बारे में यह बात कर रहा है? यह बात कर रहा है चेन्नई के बारे में। आगे कह रहा है कि भारतीय नगरों पटना, कोची, कोलकाता एवं दिल्ली में सामान्य वर्षा का सही अवरोही क्रम क्या है? सामान्य वर्षा का सही अवरोही क्रम में अगर बात कीजिएगा तो पहले होगा कोची, फिर कोलकाता, फिर पटना और फिर दिल्ली। फिर कह रहा है आम्र वर्षा मैंगो सोबर जो है वो संबंधित है, तो वो जो है वो आम की फसल से संबंधित है। फिर कह रहा है भारत में सबसे कम वर्षा वाला स्थान कौन है, तो वो है लेह। फिर कह रहा है दक्षिण पश्चिम मानसून काल में कोलकाता, मैंगलोर, चेन्नई एवं दिल्ली में इससे सबसे कम वर्षा होती है, तो सबसे कम वर्षा जो है वो चेन्नई में होती है। फिर आगे कह रहा है कि चेरापूंजी अवस्थित है, तो चेरापूंजी कहाँ है? मेघालय में अवस्थित है। फिर कह रहा है भारतवर्ष में सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र है, तो भारतवर्ष में सर्वाधिक वर्षा वाला जो क्षेत्र है वो है पश्चिमी घाट, हिमालय क्षेत्र तथा मेघालय। फिर आगे कह रहा है कि भारत में वर्षा का अधिकाय होते हुए भी यह देश जो है वो प्यासी धरती समझा जाता है, इसका कारण क्या है? तो इसका कारण क्या है कि वर्षा की पानी जो है वो तेज़ी से बह जाता है, वर्षा के पानी का शीघ्रता से भाप बनकर उड़ जाता है और वर्षा की कुछ थोड़े ही महीनों में जोर की वर्षा होती है। आगे कह रहा है कि वह जल प्रबंधन युक्ति जो भारत में लागत का अधिकतम लाभ देने वाली है, तो वो है वर्षा के जल का संचयन।
आगे कह रहा है भारत में औसत 200 मिलीमीटर वर्षा होती है, तो वो लद्दाख तथा राजस्थान के पश्चिमी भाग में होती है। फिर कह रहा है झारखंड में वर्षा प्राप्त होती है, तो झारखंड में वर्षा जो है वो मुख्यतः दक्षिण पश्चिम मानसून के कारण होती है। आगे कह रहा है कि जब पुष्कर की पहाड़ियों में भारी वर्षा होती है तो बाढ़ आती है, तो वो बालोतरा में बाढ़ आती है। फिर कह रहा है कि भारतीय मौसम विज्ञान विभाग की परिभाषा के अनुसार वर्षा का दिन वह होता है जब किसी विशेष स्थान पर इस वर्षा की मात्रा होती है, तो 24 घंटे में 2.5 मिलीमीटर से ऊपर। आगे कथन और कारण दिया गया है। कह रहा है गंगा के मैदान में यदि कोई पश्चिम और उत्तर पश्चिम को चले तो मानसूनी वर्षा घटती हुई मिलेगी, ये बिल्कुल सही है। फिर कह रहा है गंगा के मैदान में कोई जो जो ऊपर को बढ़ता जाएगा आर्द्रताधारी मानसून पवन और ऊंची जाति मिलेगी, ये बिल्कुल सही है। यहाँ ए और आर दोनों सही है और ए की सही व्याख्या जो है वो आर करता है। फिर कह रहा है कि सही सुमेलन है, सूची एक और सूची दो, एक साइड जलवायु परिस्थितियां दिए हुए हैं, दूसरे साइड कारण दिया गया है। कह रहा है कि कोलकाता की अपेक्षा चेन्नई अधिक गर्म है, तो इसका कारण है अक्षांश। हिमालय में हिमपात पश्चिम बंगाल से पंजाब की ओर आते आते वर्षा कम हो जाती है, यह इसका है तुंगता। हिमालय में हिमपात की अगर बात कीजिएगा तब हो जाएगा तुंगता। फिर है पश्चिम बंगाल से पंजाब की ओर जाते आते वर्षा कम हो जाती है, तो यह समुद्र की दूरी के कारण। और आगे कह रहा है कि सतलज गंगा मैदान में शीत काल में कुछ वर्षा होती है, तो यह जो है वो पश्चिमी दाब के कारण। आगे कह रहा है भारत के अर्धशुष्क क्षेत्रों में जल ढाल विकास का प्रमाणक चिन्ह है, तो यह है मौसमी नदियों से जल का तटबंधीकरण करके जलाशयों के तंत्र की स्थापना करना। फिर कह रहा है कि भारत में मरुस्थली विकास योजना अब क्रियान्वित है, तो वो 40 जिलों में 7 राज्य में क्रियान्वित है। कह रहा है भारत में अंतर्देशीय जलमार्ग का पर्याप्त विकास नहीं हुआ है, ये बिल्कुल सही है। और भारत के अधिकतर भागों में वर्षा साल के 4 महीनों में ही होती है, ये भी बिल्कुल सही है। यहाँ ए और आर दोनों जो है वो सही है और आर जो है वो ए की सही व्याख्या भी है। फिर कह रहा है भारत के और पश्चिमी मैदान में पश्चिमी विक्षोभ से जाड़ों में होने वाली वर्षा की मात्रा क्रमशः कम होती है, तो ये जो है वो पश्चिम की पश्चिम से पूरब की ओर कम होती है। फिर कह रहा है चेरापूंजी स्थित है, तो चेरापूंजी जो है वो खासी पहाड़ियों पर स्थित है। आगे कह रहा है कि भारत के उत्तरी मैदानों में शीत वर्षा शीत ऋतु में वर्षा होती है, तो भारत के उत्तरी मैदानों में शीत ऋतु में जो वर्षा होती है वो पश्चिमी विक्षोभ से होती है। फिर कह रहा है भारत में शरदकालीन वर्षा के क्षेत्र हैं, तो पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, उत्तर राजस्थान सॉरी, जम्मू एंड कश्मीर, लद्दाख, उत्तर प्रदेश, पश्चिम भारत, ये सब जो है वो भारत में शरदकालीन वर्षा के क्षेत्र हैं।
फिर कह रहा है तमिलनाडु में शरदकालीन वर्षा जो है वो अधिकांशतः जिन कारणों से होती है वो है, तो वो है उत्तर पूर्वी मानसून। फिर कथन और कारण दिया गया है, कह रहा है भारत के उत्तरी मैदान में जाड़ों में कुछ वर्षा हो जाती है, यह जो है वो सही है। फिर कह रहा है जाड़ों में उत्तर पूर्वी मानसून जो है वो सक्रिय होते हैं, ये भी बिल्कुल सही है। यहाँ ए और आर दोनों सही है, परंतु आर जो है वो एक ही सही व्याख्या नहीं है। फिर कह रहा है वह राज्य जिसमें जाड़े यानी विंटर के मौसम में बारिश मिलती है वो कौन राज्य है, तो वो है तमिलनाडु। फिर कह रहा है कि प्रति चक्रवाती स्थितियां शीत ऋतु ऋतु में तब बनती है जब वायुमंडलीय दाब उच्च होता है और वायु ताप जो है वो निम्न होता है, ये बिल्कुल सही है। फिर कह रहा है उत्तर भारत में शीतकालीन वर्षा से निम्न तापों वाली प्रति चक्रवातीय स्थितियां जो है वो पैदा होती है, तो ये गलत है। यहाँ ए जो है वो सही है और आर यानी कि कारण जो है वो गलत है। आगे कह रहा है भारत में शीतकाल में वर्षा होती है, तो भारत में शीतकाल में उत्तर पश्चिम एवं दक्षिण पूर्व क्षेत्र में वर्षा होती है। फिर कह रहा है भारत के उत्तर पश्चिमी मैदान में पश्चिमी विक्षोभ से जाड़ों में होने वाली वर्षा की मात्रा क्रमशः कम होती है, तो यह जो है वो पश्चिम से पूरब की ओर कम होती है। आगे कह रहा है कि वर्ष 2004 की सुनामी के द्वारा भारत के तटों में सर्वाधिक दुष्प्रभावित हुआ था, तो वह जो है वो कोरोमंडल तट हुआ था। फिर कह रहा है हुदहुद चक्रवात से भारत का जो तटीय क्षेत्र सर्वाधिक प्रभावित हुआ वह था, तो वो था आंध्र प्रदेश तट। फिर कह रहा है कि भारत में सुनामी वार्निंग सेंटर जो है वो अवस्थित है, तो भारत में सुनामी वार्निंग सेंटर जो है वो हैदराबाद में अवस्थित है। फिर कह रहा है भारतीय मौसम विज्ञान विभाग स्थापित है, तो यह जो है वो नई दिल्ली में स्थापित है। एक साइड प्राकृतिक आपदाएं दिए हुए हैं, दूसरे साइड प्रदेश दिया हुआ है, आपको सम्मिलित करना है। बाढ़, तो यह जो है वो उत्तर प्रदेश एवं बिहार के मैदान के साथ मैच करेगा। भूकंप हिमालय के गिरिपाद क्षेत्र के साथ मैच करेगा। सूखा जो है वो मध्य पूर्वी भारत के साथ मैच करेगा और चक्रवात जो है वो झारखंड एवं उत्तरी उड़ीसा के साथ मैच करेगा। आगे कह रहा है कि हिमालय में भूस्खलन की आवृत्ति में वृद्धि हुई है, ये बिल्कुल सही है। फिर कह रहा है हाल ही के वर्षों में हिमालय में बड़े पैमाने पर खनन कार्य हुआ है, ये भी बिल्कुल सही है। यहाँ ए और आर दोनों सही है तथा आर जो है वो ए की सही व्याख्या है। फिर कह रहा है बंगाल की खाड़ी के तटवर्ती क्षेत्रों में चक्रवात अधिक आते हैं, तो यह जो है वो बंगाल की खाड़ी में अधिक गर्मी के कारण आते हैं। फिर कह रहा है कि पश्चिमी तट की तुलना में पूर्वी तट चक्रवातों द्वारा अधिक प्रभावित हैं, ये बिल्कुल सही है। फिर कह रहा है भारत का पूर्वी तट जो है वो उत्तर पूर्वी व्यापारिक हवाओं के मेखला में पड़ता है, ये भी बिल्कुल सही है। यहाँ ए और आर जो है वो दोनों सही है, परंतु आर जो है वो ए की सही व्याख्या नहीं है। फिर कह रहा है, कथन कह रहा है कि महाराष्ट्र के कोयना क्षेत्र के निकट भविष्य में अधिक भूकंप प्रभावित होने की संभावना है, ये बिल्कुल सही है। फिर कह रहा है कोयना बांध एक पुराने भ्रंश तल पर अवस्थित है जो कोयना जलाशय में जल स्तर के परिवर्तन के साथ अधिक सक्रिय हो सकता है, ये भी बिल्कुल सही है। यहाँ ए और आर जो है वो दोनों सही है तथा आर जो है वो ए की सही व्याख्या है।
फिर कह रहा है कि आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, बिहार तथा गुजरात राज्यों में सर्वाधिक प्राकृतिक आपदाएं आती हैं, तो सर्वाधिक प्राकृतिक आपदाएं जो है वो उड़ीसा में आती हैं। फिर कह रहा है देश के पहले आपदा प्रबंधन प्रशिक्षण संस्थान की स्थापना जहां की जा रही है वो है, तो वो है लातूर महाराष्ट्र में। फिर कह रहा है कि उत्तराखंड, कर्नाटक पठार, कच्छ एवं हिमाचल प्रदेश में से वह क्षेत्र जो उच्च तीव्रता की भूकंपीय मेखला में नहीं आता है, तो वो नहीं आता है कर्नाटक पठार। फिर कह रहा है भारत को जिन भूकंपीय जोखिम अंचलों में विभाजित किया गया है वो है, तो वो है चार जोनों में किया गया है। फिर कह रहा है कि सही सुमेलित है नगर और भूकंप मंडल। भुज की अगर बात कीजिएगा तो ये five, Hyderabad second, Srinagar five, Chennai second. आगे कह रहा है पिछले दो दशकों में उत्तर भारतीय मैदानों में बाढ़ की बारंबारता यानी फ्रीक्वेंसी ऑफ फ्लड जो है वो बढ़ गई है, तो यह बिल्कुल सही है। फिर कह रहा है गाद के निषेचन के कारण नदी घाटियां की गहराई में कमी हो गई है, तो ये भी बिल्कुल सही है। यहाँ ए और आर दोनों सही है और आर का ए जो है वो सही स्पष्टीकरण भी है। फिर कह रहा है कि भारत का सबसे अधिक बाढ़ग्रस्त राज्य है, तो भारत का सबसे अधिक बाढ़ग्रस्त राज्य जो है वो है बिहार। फिर कह रहा है उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक बाढ़ प्रभावित क्षेत्र कौन है, तो उत्तर प्रदेश का जो पूर्वी वाला क्षेत्र है वो सर्वाधिक बाढ़ प्रभावित क्षेत्र है, तो इसका आंसर होगा पूर्वी क्षेत्र। फिर कह रहा है इंटर ट्रॉपिकल कंजर्वेंस जोन एक निम्न वायु दाब पेटी स्थित है, तो यह जो है वो इंटर ट्रॉपिकल कंजर्वेंस जोन जो है वो भूमध्य रेखा पर स्थित है। फिर आगे कथन और कारण दिया गया है। कथन और कथन कह रहा है, कथन कह रहा है कि भारत में सर्वाधिक सघनता वाला भूकंपीय क्षेत्र जो है वो हिमालय क्षेत्र में स्थित है, ये बिल्कुल सही है। फिर कह रहा है हिमालय में कई अनुदैर्ध्य उत्क्रम क्षेत्र जो है वो अवस्थित है, ये भी बिल्कुल सही है। यहाँ ए तथा आर जो है वो दोनों सत्य है तथा आर जो है वो एक ही सही व्याख्या है। फिर आगे कह रहा है सही कथन है प्राकृतिक आपदाएं सर्वाधिक क्षति विकासशील देशों में करती है, सही है। भोपाल गैस त्रासदी मानव निर्मित थी, ये भी सही है। और भारत आपदा युक्त देश है, ये भी सही है। मैंग्रोव चक्रवातों का प्रभाव कम करते हैं, ये भी बिल्कुल सही है। फिर कह रहा है सही सुमेलिन है, एक साइड प्राकृतिक आपदा है, दूसरी साइड उसके प्रभावित प्रदेश हैं। बाढ़ की अगर बात कीजिएगा तो यह है उत्तर प्रदेश वही बिहार के मैदान। भूकंप की बात कीजिएगा तो हिमालय क्षेत्र के साथ मैच करेगा। सूखा की बात कीजिएगा तो पश्चिम व मध्य भारत के क्षेत्र, और सुनामी की अगर बात कीजिएगा तो भारत का दक्षिण तटीय क्षेत्र। फिर मिट्टियां से कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं। सबसे पहले काली मिट्टी के बारे में दिया गया है। कह रहा वह मिट्टी जो बेसाल्ट लावा के उपक्षय के कारण निर्मित हुआ है, तो वो रेगुर मिट्टी यानी कि काली मिट्टी होता है। रेगुर नाम है तो रेगुर काली मिट्टी, काली मिट्टी, रेगुर मिट्टी, कपासी मिट्टी, ये सब एक ही मिट्टी को कहा जाता है। कह रहा है रेगुर मिट्टी का विस्तार सबसे ज़्यादा है, तो रेगुर मिट्टी का विस्तार जो है वो सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में है।
फिर कथन और कारण दिए गए हैं। कह रहा है दक्षिणी ट्रैप की रेगुर मिट्टियाँ काली होती है, ये बिल्कुल सही है। उसमें ह्यूमस प्रचुर मात्रा में होता है, नहीं ये गलत है, ह्यूमस नहीं होता है उसमें, तो यहाँ ए जो है वो सही है और आर जो है वो गलत है। फिर कह रहा है कि काली मिट्टी कपास की खेती के लिए उपयुक्त है, ये बिल्कुल सही है। फिर कह रहा है उसमें जैव तत्व प्रचुर मात्रा में होता है, ये जो है वो गलत है। यहाँ ए सही है और आर जो है वो गलत है। फिर कह रहा है कपास की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी कौन है, तो वो कपासी मिट्टी यानी कि रेगुर मिट्टी है। फिर कथन और कारण कह रहा है कि काली मिट्टी जो है वो कपास की कृषि के लिए उपयुक्त होती है, ये बिल्कुल सही है। फिर कह रहा है उसमें नाइट्रोजन तथा जैव पदार्थ प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं, नहीं इसमें नाइट्रोजन की कमी होती है, तो ए सही है और आर जो है वो गलत है। फिर कह रहा है स्वतः कृषि मिट्टी किसे कहा जाता है, तो ये कपास की काली मिट्टी को कहा जाता है। कह रहा है लावा मिट्टियाँ पाई जाती है, तो लावा मिट्टियाँ जो है वो मालवा पठार में पाई जाती है। फिर कह रहा है मालवा पठार की प्रमुख मिट्टी कौन है, तो मालवा पठार की प्रमुख मिट्टी जो है वो है काली मिट्टी। फिर कह रहा है वह मृदा जिसे सिंचाई की कम आवश्यकता होती है क्योंकि वह नमी रोक कर रखती है, तो यह बात कर रहा है काली मिट्टी की। फिर कह रहा है कौन कौन से कथन सत्य हैं, काली मिट्टी को स्थानीय भाषा में रेगुर कहा जाता है, बिल्कुल सही है। क्रेब्स के अनुसार रेगुर मिट्टी अनिवार्य रूप से एक परिपक्व मिट्टी होती है, यह भी सही है। और काली मिट्टी में आर्द्रता यानी कि नमी धारण करने की उच्च क्षमता होती है, तो ये भी बिल्कुल सही होती सही है। आगे कह रहा है लेटराइट मिट्टी के बारे में, कह रहा है भारत में लेटराइट मिट्टियों के बारे में सही कथन है, यह साधारणतः लाल रंग की होती है, सही है। इन मिट्टियों में टैपियोका और काजू की अच्छी उपज होती है, ये भी बिल्कुल सही है। फिर कह रहा है पश्चिम बंगाल की तुलना में आंध्र प्रदेश के शुद्ध रोपित क्षेत्र की उसके कुल क्षेत्रफल में प्रतिशतता जो है वो कम है, ये बिल्कुल सही है। कह रहा अधिकांश आंध्र प्रदेश की मृदा जो है वो लेटराइट प्रकार की है, ये गलत है। यहाँ ए जो है वो सही है और आर जो है वो गलत है। फिर कह रहा है लेटराइट मिट्टी मिलती है, तो लेटराइट मिट्टी का सर्वाधिक विस्तार जो है वो केरल जो कि मालाबार तटीय वाला प्रदेश है उसमें और उसके बाद महाराष्ट्र में है, ये बिल्कुल सही है। फिर कह रहा है लेटराइट मिट्टियों के लिए सही कथन है, इसमें चूना जो है वो प्रचुर मात्रा में नहीं पाया जाता है, ये बिल्कुल सही है। फिर कह रहा है वह मृदा प्रारूप जो लोहे के अतिरिक्त होने का कारण अनुर्वर होता जा रहा है, यह बात कर रहा है लेटराइट मिट्टी की। आगे है दोमट या जलोढ़ मिट्टी के बारे में कह रहा है, कह रहा है भारत में सबसे अधिक उपजाऊ मृदा कौन है, तो वो है जलोढ़ मिट्टी। फिर कह रहा है लाल मिट्टी, काली मिट्टी, बलुई मिट्टी एवं कछारी मिट्टी में से भारत में सबसे बड़ी मिट्टी का वर्ग कौन है, तो भारत में सबसे बड़ी मिट्टी का वर्ग है कछारी मिट्टी। फिर कह रहा है गंगा के मैदान की पुरानी कछारी मिट्टी कहलाती है, तो वो बांगर कहलाता है। फिर कह रहा है वह मृदा जिसकी जलधारण क्षमता सबसे कम होती है, तो बलुई दोमट मिट्टी की जो जलधारण क्षमता होती है वो सबसे कम होती है।
फिर कह रहा है डू मट्टी लोम मिट्टी में मिलते हैं, तो ये मिट्टी के सभी प्रकार के कण। फिर कह रहा है जलोढ़ मिट्टियाँ, काली मिट्टियाँ, लाल मिट्टियाँ एवं जंगली मिट्टियों में से मिट्टी का वह वर्ग जो भारत के सर्वाधिक क्षेत्र पर फैली है, यह बात कर रहा है जलोढ़ मिट्टियाँ की। फिर कह रहा है वह मिट्टी जो नदियों द्वारा निर्मित है, वह मिट्टी जो नदियों द्वारा निर्मित है वो है जलोढ़ मिट्टी। फिर कह रहा है कि सही कथन है, जलोढ़ मिट्टी भारत के कुल भूभाग के करीब तैंतीस दशमलव पाँच प्रतिशत हिस्से में पाई जाती है, ये बिल्कुल सही है। फिर कह रहा है जलोढ़ मिट्टी में फास्फोरिक एसिड भरपूर मात्रा में पाया जाता है, ये भी बिल्कुल सही है। और यह मिट्टी उपजाऊ होती है, ये बिल्कुल सही है। और अम्लीय मिट्टी को स्थानीय रूप से रे, थूर, चोपन, उसर, कलर जैसे नामों से जाना जाता है, ये भी बिल्कुल सही है। फिर आगे मिट्टी विविध से कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं। कह रहा है पश्चिमी राजस्थान की मिट्टियों में सर्वाधिक मात्रा में होती है, तो पश्चिमी राजस्थान की मिट्टियों में सर्वाधिक मात्रा में कैल्शियम होती है। फिर कह रहा है आलू, सोरघम, सूरजमुखी तथा मटर फसलों में से वह फसल जो मृदा को नाइट्रोजन से भरपूर कर देता है, तो दलहन वाला जनरली जो होगा वो नाइट्रोजन से भरपूर करेगा, तो यहाँ होगा मटर। आगे कह रहा है कि गेहूं, चावल, उड़द एवं गन्ना फसलों में से वह फसल जो भूमि की उर्वरकता बढ़ाने के लिए जो फसल उगाई जाती है वो है, तो वो है उड़द। फिर कह रहा है भारत के कुछ भागों में यात्रा करते हुए आप देखेंगे कि कहीं-कहीं लाल मिट्टी पाई जाती है, मिट्टी के इस रंग का प्रमुख कारण क्या है? तो लाल मिट्टी का लाल रंग होने का कारण है फेरिक ऑक्साइड की विद्यमानता। फिर कह रहा है कि भारतीय मृदाओं मृदाओं में से जिस सूक्ष्म तत्व की सर्वाधिक कमी है वो है, तो जस्ता की कमी है भारत की मिट्टियों में। फिर कह रहा है हिमालय की मिट्टियों में ह्यूमस प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, नहीं ये बिल्कुल गलत है, हिमालय की मिट्टियों में ह्यूमस जो है वो प्रचुर मात्रा में नहीं पाया जाता है। फिर कह रहा है हिमालय में सर्वाधिक क्षेत्र जो है वो वनाच्छादित है, तो ये सही है, तो यहाँ ए गलत है और आर जो है वो सही है। फिर कह रहा है कि पौधे का सबसे अधिक पानी, पौधे को सबसे अधिक पानी मिलता है, तो वो जो है वो चिकनी मिट्टी में मिलता है। फिर कह रहा है मिट्टी का वह कण जिसका व्यास जो है वो zero point zero zero two millimetre से कम होता है, तो वो होता है मृत्तिका। फिर कह रहा है कि बिहार का अधिकांश क्षेत्र जो है वो आच्छादित है, तो बिहार का अधिकांश क्षेत्र जो है वो कछारी मिट्टी या दोमट मिट्टी से आच्छादित है। आगे कह रहा है कि करेबास मृत्तिका जो जाफरन केसर का एक स्थानीय प्रकार के उत्पादन के लिए उपयोगी है पाई जाती है, तो वो जो है वो कश्मीर हिमालय में पाई जाता है। फिर आगे है अम्लीय एवं क्षारीय मृदा। कह रहा है समान फसलें उगाने के लिए उर्वरक भूमि का पीएच मान होने की संभावना है, तो वो छः से सात होने की संभावना है। आगे कह रहा है तेजाबी मिट्टी को कृषि योग्य बनाने हेतु उपयुक्त किया जा सकता है, तो उसको चूने लाइम का उपयोग किया जा सकता है। कह रहा है मिट्टी में खारापन एवं क्षारीयता की समस्या का समाधान है, तो वो खेतों में जिप्सम का उपयोग।
आगे कह रहा है भारत में सर्वाधिक क्षारीय क्षेत्र जो है वो पाया जाता है, तो वो जो है वो उत्तर प्रदेश में पाया जाता है। कह रहा है भारत में लवणीय मृदा का सर्वाधिक क्षेत्रफल है, तो लवणीय मृदा का सर्वाधिक जो क्षेत्रफल है वो गुजरात में है। आगे कह रहा है कि मृदा का लवणी भवन मृदा में एकत्रित एकत्रित सिंचित जल के बाष्पीकृत होने से पीछे छूटे नमक और खनिजों से उत्पन्न होता है। सिंचित भूमि पर लवणी भवन का जो प्रभाव पड़ता है वो है, तो यह कुछ मृदाओं को अपारगम्य बना देता है। आगे कह रहा है कि चाय बगानों के लिए उपयुक्त मिट्टी है, तो अम्लीय मिट्टी जो है वो चाय बगानों के लिए उपयुक्त मिट्टी है। फिर कह रहा है भारत के जिस क्षेत्र में मृदा अपरदन यानी कि सॉइल इरोजन की समस्या गंभीर है वो क्षेत्र कौन सा है, तो वो है शिवालिक पहाड़ियों के पास क्षेत्र एवं चंबल घाटी वाला क्षेत्र। कह रहा है मालवा पठार, उत्तर प्रदेश तराई, आंध्र तटीय क्षेत्र तथा चंबल घाटी में से वह जो मृदा अपरदन से अधिक प्रभावित है, तो वो है चंबल घाटी। फिर कह रहा है चंबल घाटी के खो खड्डों के निर्माण का कारण अपरदन है, वह अपरदन प्रारूप है, तो वो अवनालिका का प्रारूप है। आगे कह रहा है मृदा अपरदन प्रक्रिया यानी प्रोसेस ऑफ सॉइल इरोजन के सही क्रम क्या है, तो आस्फल अपरदन, परत अपरदन, रील अपरदन और अवनालिका अपरदन। फिर कह रहा है कि कृषि भूमि में वह पौधा जिसके कारण भूमि का अपरदन जो है वो अधिक तीव्रता से होता है, तो वो है सोरघम। फिर कह रहा है फसल चक्र आवश्यक है, तो मिट्टी की उर्वरक शक्ति में वृद्धि हेतु फसल चक्र जो है वो क्या है, आवश्यक है। कह रहा है मृदा संरक्षण के संदर्भ में प्रचलित पद्धतियां हैं, तो वो है सास्यावर्तन, फल फसलों का हेराफेर और वेदिका निर्माण, टेरेसिंग फार्मिंग और फिर वायुरोध। आगे कह रहा है कि भारत में मृदा जो है वो मृदा अपक्षय समस्या संबंधित है, तो वो है जो वनोन्मूलन से संबंधित है। मृदा अपरदन एवं मृदा क्षरण को रोका जा सकता है, तो वनारोपण यानी कि एफॉरेस्टेशन के द्वारा इसको रोका जा सकता है। आगे कुछ प्राकृतिक वनस्पति से कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं। कह रहा है भोजपत्र वृक्ष मिलता है, तो वो जो है वो हिमालय में मिलता है। कह रहा है कत्था बनाने हेतु जिस पेड़ की लकड़ी का प्रयोग होता है वो है, तो वो खैर की लकड़ी होता है। कह रहा है वह वन जो भारत के सर्वाधिक बृहद क्षेत्र में पाया जाता है, तो वो जो है वो उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन है। आगे कह रहा है सागौन तथा साल उत्पाद है, तो यह जो है वो उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ी वन के हैं। फिर कह रहा है पश्चिमी हिमालय संसाधन प्रदेश के प्रमुख संसाधन है, तो वो है वन। फिर कह रहा है पश्चिमी हिमालय के शीतोष्ण पेटी यानी टेम्परेट जोन में एक वृक्ष का बाहुल्य है, वो कौन है, तो वो है देवदार। आगे कह रहा है कि असम, केरल, पश्चिम बंगाल तथा छत्तीसगढ़ में से वह राज्य जहां सिनकोना वृक्ष नहीं उगता है, तो सिनकोना वृक्ष नहीं उगेगा छत्तीसगढ़ में, तो इसका आंसर हो जाएगा छत्तीसगढ़। फिर कह रहा है जंगल की आग कहा जाता है, तो वो ब्यूटिया मोनोस्पर्मा को जंगल की आग कहा जाता है।
आगे कह रहा है सही सुमेलन है, सूची एक और सूची दो दिया गया है। उष्णकटिबंधीय वन ये साइलेंट वैली के साथ मैच करेगा, शंकु वृक्ष हिमाचल प्रदेश के साथ, कच्छ वनस्पति सुंदरबन के साथ और पतझड़ वन जो है वो राजस्थान के साथ मैच करेगा। आगे कह रहा है भारत में सागौन का वन जो है वो सर्वाधिक पाया जाता है, तो यह जो है वो मध्य प्रदेश में। फिर कह रहा है कटहल, गुलर, आर्किड एवं फंड में से वह पौधा जिसमें फूल नहीं होता है, तो वो होता है फंड। फिर कह रहा है कि पश्चिमी हिमालय में उच्च पर्वतीय वनस्पति 3000 मीटर की ऊंचाई तक ही उपलब्ध होती है, जबकि पूर्वी हिमालय में वो 4000 तक उपलब्ध होती है। एक ही पर्वत श्रृंखला में इस विविधता का कारण क्या है? तो पूर्वी हिमालय का भूमध्य रेखा और समुद्र तट से पश्चिमी हिमालय की अपेक्षा अधिक निकट होना। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है एनीट लोपो, ऑरिकस और चीरू के बीच अंतर है। तो ऑरिकस गर्म और शुष्क क्षेत्रों में रहने के लिए अनुकूलित है, जबकि चीड़ू जो है वो ठंडे उच्च पर्वतीय घास के मैदान और अर्ध मरुस्थलीय क्षेत्रों में रहने के लिए। आगे कह रहा है सही सुमेलन है, सागौन मैच करेगा मध्य भारत के साथ, देवदार हिमालय के उच्च क्षेत्र के साथ, सुंदरी सुंदरबन के साथ, सिनकोना जो है वो हिमालय की तराई के साथ मैच करेगा। आगे कह रहा है सुंदरी का वृक्ष पाया जाता है, तो यह जो है वो पश्चिम बंगाल में पाया जाता है। फिर कह रहा है सही सुमेलित है, एक साइड वन प्रकार हैं, दूसरे साइड प्रदेश हैं। उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती यह तराई प्रदेश के साथ मैच करेगा। उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती की अगर बात कीजिएगा तो मध्य गंगा मैदान के साथ, अल्पाइन की बात कीजिएगा तो अरुणाचल प्रदेश हिमालय वाले भाग के साथ, और उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन की बात कीजिएगा तो यह सह्याद्री के साथ मैच करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि लंबी जड़ों और नुकीले कांटों अथवा शूलयुक्त झाड़ियों और लघु वृक्षों वाले आरक्षित अवरुद्ध वन सामान्य रूप से पाए जाते हैं, तो यह जो है वो पश्चिमी आंध्र प्रदेश में पाए जाते हैं। फिर कह रहा है देवदार, चीड़, साल एवं सागौन में से वह वृक्ष जो समुद्र तल में सर्वाधिक ऊंचाई पर पाया जाता है, तो यह है देवदार। फिर कह रहा है कि केरल, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु एवं कर्नाटक राज्य में से वह राज्य जिसके वनों का वर्गीकरण अर्ध उष्णकटिबंधीय के रूप में किया जाता है, तो वो है मध्य प्रदेश। कह रहा है महोगनी वृक्ष का मूल स्थान क्या है, तो महोगनी वृक्ष का मूल स्थान है उत्तरी तथा दक्षिणी अमेरिका के उष्णकटिबंधीय क्षेत्र। फिर कह रहा है कि सामाजिक वानिकी में प्रयुक्त बहुउद्देशीय वृक्ष का एक उदाहरण है, तो वो है खेजरी। फिर कह रहा है लीसा प्राप्त होता है, तो लीसा जो है वो चीड़ के वृक्ष से प्राप्त होता है। आगे कह रहा है कि सही सुमेलित है, एक साइड कच्छ वनस्पति है, दूसरे साइड राज्य दिया गया है। अचरा रत्नगिरी महाराष्ट्र के साथ मैच करेगा, कुडापुर कर्नाटक के साथ, पीचबरम तमिलनाडु के साथ, बेम्बार्ड केरल के साथ मैच करेगा।
आगे कह रहा है कि केरल की कच्छ वनस्पतियां जो है वो पाई जाती है, तो बेमडाड कुन्नूर में पाया जाता है। असम, नागालैंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, केरल, महाराष्ट्र एवं उत्तर प्रदेश में से उष्णकटिबंधीय वर्षा वन की उपस्थिति है, तो यह जो है वो असम और केरल में। फिर कह रहा है उड़ीसा, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश एवं छत्तीसगढ़ में से किस राज्य का सर्वाधिक क्षेत्र जो है वो घने पतझड़ वाले जंगलों से छिड़ा है, तो यह जो है वो मध्य प्रदेश वाला क्षेत्र जो है वो घिरा हुआ है। तो यह था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आ रहा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। अभी तक आप इस चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिलते रहें। इसका pdf भी जो है वो जल्द ही आप लोगों को प्रोवाइड करवा दिया जाएगा, GS Pointer Indian geography का pdf। इससे पहले इंडियन पॉलिटी और मॉडर्न हिस्ट्री का जो pdf है वो ऑलरेडी टेलीग्राम ग्रुप पर डाल दिया गया है। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करने के लिए आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक से जाकर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं या फिर टेलीग्राम में जाकर सर्च कर सकते हैं अब पढ़ेगा इंडिया, वहाँ जो ग्रुप आएगा उसको ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ इसका pdf जो है वो प्रोवाइड करवा दिया गया है। Thanks for watching.